आज की कक्षा में सभी बच्चों का स्वागत है। कल हम पढ़ा रहे थे आपको समाजशास्त्री सिद्धांत के प्रकार और समाजशास्त्री सिद्धांत के प्रकार में वाल्टर वैलेस के सिद्धांतों के प्रकार जो उन्होंने बताया है, उसके बारे में चर्चा कर रहे थे। इसी कड़ी में डॉन मार्टिनडेल समाजशास्त्री सिद्धांतों को पाँच श्रेणियों में विभाजित किया है। एक समाजशास्त्री प्रकारवाद, दूसरा संघर्ष का सिद्धांत, तीसरा प्रत्यक्षात्मक सावयववाद, चौथा सामाजिक व्यवहारवाद और पांचवा स्वरूपात्मक सिद्धांत। समाजशास्त्री सिद्धांत को डॉन मार्टिनडेल ने इन पाँच श्रेणियों में विभाजित किया है। समाजशास्त्री प्रकारवाद, उनका कहना है कि इस सिद्धांत में उन सिद्धांतों को लेते हैं जो समाज के निर्माणक तत्व होते हैं या समाज के अंग और इकाइयों का इसमें अध्ययन किया जाता है। समाज के निर्माणक तत्वों के प्रकारों की विवेचना इस सिद्धांत में, इस प्रकार में किया जाता है। जैसे Spencer, Durkheim, Malinowski, Radcliffe Brown, Merton, Parsons, इन सब के सिद्धांतों को अगर हम लें तो वो समाजशास्त्री प्रकारवाद के अंतर्गत ही आते हैं। समाज का निर्माण करने वाली जो इकाइयाँ हैं, चाहे वो जाति हो, चाहे वो समूह हो, चाहे वो परिवार हो, चाहे वर्ण व्यवस्था हो, चाहे धर्म हो, संस्कृति हो, समितियाँ हो, सामाजिक संरचना के विभिन्न तत्वों का, विभिन्न इकाइयों का अध्ययन हम समाजशास्त्री प्रकारवाद में करते हैं।
दूसरा, मार्टिनडेल के अनुसार जो दूसरा उन्होंने विभाजन बताया वो था संघर्ष सिद्धांत। संघर्ष जैसा कि नाम से ही प्रतीत हो रहा है कि यह सिद्धांत मानव जीवन व समाज में पाए जाने वाले संघर्ष की व्याख्या से संबंधित है। मानव जीवन और समाज में जो संघर्ष, क्योंकि समाज में जो संघर्ष पाया जाता है उसका प्रणेता मनुष्य ही होता है। कभी-कभी प्राकृतिक आपदाएँ भी संघर्ष उत्पन्न करती हैं, कभी-कभी प्राकृतिक आपदाएँ भी संघर्ष उत्पन्न करती हैं। तो संघर्ष के सिद्धांत को जब हम पढ़ेंगे तो इसमें हाब्स हो गए, ह्यूम हो गए, मार्क्स हो गए, ओपनहीमर हो गए, स्मॉल हो गए, इन सब के सिद्धांतों को मार्टिनडेल ने संघर्ष के सिद्धांत में जोड़ा है। फिर मार्टिनडेल ने तीसरा जो प्रारूप बताया है वह है प्रत्यक्षात्मक सावयववाद। प्रत्यक्षात्मक सावयववाद क्या है? यह समाज की व्याख्या एक सावयव के रूप में करता है। यथा इसमें जैसे काम्ट हो गए, स्पेंसर हो गए, वार्ड हो गए, टानीज हो गए, पेरेटो का सिद्धांत हो गया, सब इसके अंतर्गत आते हैं। एक सावयव, सावयव मीन्स एक ऑर्गेनिज्म। जैसे कल भी मैंने चर्चा किया था कि समाज एक सावयव है और सावयव शब्द का प्रयोग हम जीवित सत्ता के लिए करते हैं। तो जैसे मनुष्य एक सावयव है, उसी तरह से समाज भी एक सावयव है। प्रत्यक्षात्मक साम्यवाद के थिंकरों का यही कहना है कि मनुष्य की तरह समाज की भी अपनी संरचना होती है, समाज की भी अपनी इकाइयाँ होती हैं और इन इकाइयों में परस्पर तालमेल होता है, ठीक उसी तरह से जैसे मनुष्य के शरीर के विभिन्न अंगों में आपसी तालमाल, तालमेल होता है। तो ये सब के सब प्रत्यक्षात्मक साम्यवाद के अंतर्गत आएँगे। फिर चौथा मार्टिनडेल ने कहा कि सामाजिक व्यवहारवाद।
ये भी बहुत उपयोगी और बहुत अनिवार्य दशा है और इसका अध्ययन हम सामाजिक व्यवहारवाद के अंतर्गत आते हैं। माने यह सामाजिक व्यवहार की व्याख्या से संबंधित है। सोशल बिहेवियर क्या है, सामाजिक व्यवहार क्या है? गिडिंग्स, रास, मीड, कूले, पार्सन्स को जब हम पढ़ेंगे तो वो जो सोशल बिहेवियर के जो विभिन्न तत्वों का उन्होंने जो व्याख्या किया है वो सारे के सारे इसके अंतर्गत आएँगे। मनुष्य समाज में रहता है, समाज के साथ उसका इंटरेक्शन होता है, वो किस तरह से समाज से प्रभावित होता है और समाज उससे कैसे प्रभावित होती है, इन दोनों चीजों का अध्ययन हम इसके अंतर्गत करेंगे। किसी भी घटना से मनुष्य का व्यवहार कैसे प्रभावित होता है और उस प्रभाव का, उसके व्यवहार के प्रभाव का क्या प्रभाव पड़ता है दूसरों के ऊपर, समाज के ऊपर। हर्बर्ट मीड की आप थ्योरी पढ़े होंगे, कूले की थ्योरी पढ़े होंगे या पढ़ेंगे। स्वदर्पण का सिद्धांत जो बताया है, थ्योरी ऑफ सेल्फ मिरर, जैसे हम आत्म का सिद्धांत, जैसे हम, हम जिस तरह से जो है दर्पण में देखते हैं, अपना चेहरा देखते हैं, उसी तरह हमारे अंदर भी एक आत्म होता है और वो आत्म हमें अच्छे और बुरे का ज्ञान कराता है। अच्छा क्या है, बुरा क्या है। कोई भी गलत हम काम करते हैं तो उस गलत काम को हमारा आत्म रोकता है एक बार कि नहीं, हमें ऐसा नहीं करना चाहिए। हम उस आत्म को देख नहीं सकते लेकिन महसूस करते हैं। कोई भी आप काम करेंगे, कोई अगर आपको लगता है कि यह काम सामाजिक नहीं है, गैर सामाजिक है या नियमों, प्रतिमानों, परंपराओं के प्रतिकूल है और आप वो काम करने के लिए उतावले होते हैं, तो सबसे पहले आपका आत्म रोकेगा आपको, नहीं हमें ऐसा नहीं करना चाहिए। तो नहीं करना चाहिए जो, ये क्या है, आपका आत्म ही है, सेल्फ। और सेल्फ कूले क्या कहते हैं? सेल्फ अगर गड़बड़ है, आत्मा अगर गड़बड़ है, जैसे गाड़ी में सेल्फ अगर सेल्फ होता है और स्टार्ट गाड़ी नहीं हुई, माने सेल्फ कमज़ोर है, बैटरी कमज़ोर हो गई, जब तक सेल्फ मज़बूत नहीं होगा स्टार्ट कैसे होगी गाड़ी? वैसे ही मनुष्य के अंदर का एक सेल्फ होता है, जिसे उसे महसूस करता है। तो ये सामाजिक व्यवहारवाद के अंतर्गत ये सारी चीज़ें आएँगी। और तीसरा अंतिम जैसे कहते हैं पांचवा, स्वरूपात्मक सिद्धांत। स्वरूपात्मक संप्रदाय आपने पढ़ा होगा स्वरूपात्मक संप्रदाय में के बारे में आप फ़र्स्ट ईयर में समाजशास्त्र के विषय क्षेत्र के बारे में जब आप पढ़े होंगे तो कि समन्वयात्मक संप्रदाय है और स्वरूपात्मक संप्रदाय होता है। तो स्वरूपात्मक संप्रदाय सामाजिक संबंधों के स्वरूपों से संबंधित होता है। आपने पढ़ा होगा स्वरूपात्मक संप्रदाय में कि जो अंतर्वस्तु होती है, सोसाइटी की जो अंतर्वस्तु जिसे कंटेंट कहते हैं, अंतर्वस्तु अलग होता है और फॉर्म स्वरूप अलग होता है। और जॉर्ज सीमेल ने एक एग्जाम्पल दिया था आपको कि जैसे एक ही आकार की दो गिलास हम लें और एक गिलास में हम पानी भरते हैं, दूसरे में अगर हम ऑयल भरते हैं तो उस गिलास के आकार पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता। तो जो गिलास है, गिलास का जो बाहरी आकार है वो उसका स्वरूप हो गया, और जो उसके अंदर भरा जाता है वो कंटेंट है, अंतर्वस्तु है। तो चाहे हम पानी भरे या ऑयल भरे, उस पर प्रभाव नहीं पड़ता। और दोनों चीज़ अलग अलग होती है, दोनों का अस्तित्व अलग अलग होता है। तो हमें समाजशास्त्र में कंटेंट अंतर्वस्तु का अलग अध्ययन करना है और फॉर्म्स का जो है अलग अध्ययन करना है। फॉर्म्स और कंटेंट दोनों को अलग अलग अध्ययन करना है। तो स्वरूपात्मक सिद्धांत में जिसमें वीरकांत हैं, लिपले हैं, मैक्स वेबर हैं, ये सिद्धांत सामाजिक संबंधों के स्वरूपों का से जुड़े हुए हैं। तो इस तरह से समाजशास्त्री सिद्धांतों के उनके कार्य क्षेत्र के आधार पर अगर हम देखें तो कई विद्वानों ने उसका सार निकाल करके तीन श्रेणियों में इसे विभाजित किया है।
एक बृहद सिद्धांत, प्रतिष्ठित या बृहद सिद्धांत जिसे कहते हैं ग्रैंड और मैक्रो थ्योरीज, माइक्रो नहीं मैक्रो थ्योरीज। फिर मध्य सीमा सिद्धांत, मिडिल रेंज थ्योरी, और सूक्ष्म सिद्धांत, माइक्रो थ्योरीज। इन तीनों प्रकार के सिद्धांतों को उनके अध्ययन क्षेत्र एवं कार्य क्षेत्र के आधार पर विभाजित किया जाता है। बृहद सिद्धांत बृहद अध्ययनों पर आधारित होते हैं। जब हमें कोई बहुत बड़ा अध्ययन करना है, व्यापक रूप से अध्ययन करना है, जैसे आपको बताया था कि सेंसस, अगर जनगणना का हमें अध्ययन कर रहे हैं तो जनगणना का अध्ययन क्या होगा? वो बृहद अध्ययन होगा। और सूक्ष्म सिद्धांत क्या होते हैं? सूक्ष्म सिद्धांत सूक्ष्म अध्ययनों पर आधारित होते हैं। जब हम बहुत ही माइन्यूटली किसी भी समस्या का अध्ययन करते हैं। और जबकि मध्य सीमा सिद्धांत क्या है? ये दोनों सिद्धांतों के बीच की अवस्था है, बीच की श्रेणी है। जैसे होता है ना, तीन, तीन, दो लोगों में झगड़ा हो गया तो तीसरा आदमी मध्यस्थता करता है। तो जो मिडिल रेंज थ्योरी है वो मैक्रो थ्योरीज और माइक्रो थ्योरीज के बीच की अवस्था होती है। तो मध्य सीमा सिद्धांत इन दोनों प्रकार के अध्ययनों के बीच की श्रेणी पर आधारित होते हैं। इसके साथ ही बृहद अध्ययनों का दृष्टिकोण विस्तृत, सूक्ष्म अध्ययनों का सूक्ष्म तथा मध्य श्रेणी के अध्ययनों का समन्वित दृष्टिकोण होता है। जो बृहद सिद्धांत होता है, बृहद समस्याओं का अध्ययन करने के लिए बनाए जाते हैं और इनमें अधिक सार्वभौमिकता पाई जाती है। जैसे हमारा ये पेंडेमिक है, महामारी है, जो कोरोना की महामारी है, इसके अध्ययन में जो चीजें आएँगी वो हर जगह हर सोसाइटी के लिए लागू होंगी। इसके कैरेक्टर्स में, इसकी विशेषताओं में एक यूनिवर्सलिटी है, सार्वभौमिकता है। लेकिन बृहद सिद्धांत के अपोजिट सूक्ष्म सिद्धांत लघु स्तर पर किए गए आनुभविक अध्ययनों पर आधारित होते हैं। तो जो सूक्ष्म होते हैं उनमें इंपीरिकल नॉलेज ज्यादा होता है। परिवार क्यों टूट रहे हैं, गाँव में विवाद क्यों हो रहा है, ये हमारे आसपास के वातावरण है, इनको हम जानते हैं, बहुत अच्छे ढंग से अध्ययन कर सकते हैं। नातेदारी क्यों प्रभावित हो रही है, गाँव के सामाजिक संबंध, सौहार्द क्यों प्रभावित हो रहे हैं, क्या स्थितियाँ निर्मित हो रही हैं।
तो सूक्ष्म सिद्धांत हमेशा आनुभविक अध्ययनों पर आधारित होते हैं और इनमें सार्वभौमिकता का अभाव पाया जाता है, क्योंकि ये समाज, उस जो जिस समाज, जिस पर्यावरण में हम रह रहे हैं, उससे ये जुड़े होते हैं। इन दोनों में अंतर को स्पष्ट करते हुए डॉन मार्टिंडल कहते हैं कि इन दोनों भे, में भेद पूर्णतया इस आधार पर किया जाता है कि एक शोधकर्ता अपने सिद्धांत को प्रतिपादित करने के लिए अध्ययन विषय के रूप में जिस इकाई को चुनता है उसका आकार क्या है। अगर हमने बहुत ही सूक्ष्म इकाई ली है, बहुत छोटी इकाई ली है, हमने पचास लोगों का अध्ययन किया, सौ लोगों का अध्ययन किया, कर रहे हैं, तो बहुत ही सूक्ष्म इकाई होगी, तो निश्चित इसमें माइक्रो स्टडी होगी। लेकिन अगर हम हजार, दो हजार, चार हजार, छह हजार, दस हजार लोगों के विचारों का मेजरमेंट कर रहे हैं, तो ये जो है मैक्रो होगी, बृहद होगा। तो यदि बृहद एवं सूक्ष्म दृष्टिकोणों में से किसी को भी हम नहीं अपनाते हैं और सोचते हैं कि इनमें इसके समन्वित दृष्टिकोणों को हम अपनाएं, तब हमें क्या होगा? मध्य सीमा सिद्धांत, मध्य सीमा सिद्धांत का प्रयोग करना होगा। वास्तव में इन सिद्धांतों के प्रतिपादन का श्रेय अमेरिकी समाजशास्त्र रॉबर्ट के मर्टन का है। मर्टन ने मध्य सीमा सिद्धांत का प्रतिपादन किया था। उनका मानना है कि मध्य सीमा सिद्धांत वे सिद्धांत होते हैं जो कि एक और दिन प्रतिदिन के शोध में प्रचुर मात्रा में प्रकट होने वाले लघु परिवर्तन परंतु कार्यवाहक उपकल्पनाओं एवं दूसरी ओर सामाजिक व्यवहार, सामाजिक संगठन व सामाजिक परिवर्तन में समस्त समानताओं की व्याख्या करने वाले एक समन्वित सिद्धांत को विकसित करने हेतु व्यवस्थित प्रयासों के बीच में स्थित होते हैं। एक तरफ हमने क्या कर रहा है कि हाइपोथेसिस का प्रयोग कर रहे हैं, उपकल्पनाओं का प्रयोग कर रहे हैं, लेकिन दूसरी तरफ क्या है कि हम एक जो हमारा बहुत बृहद अध्ययन है, उस बृहद अध्ययन में हम समाज के सामाजिक व्यवहार, सामाजिक संगठन और जो परिवर्तन हो रहा है उनका अध्ययन करना है।
तो इन दोनों के बीच की स्थिति, इन दोनों में अगर हम तालमेल बनाते हुए अध्ययन करेंगे तो निश्चित है कि वो सिद्धांत मध्य अभिसीमा का सिद्धांत कहलाएगा और वो ज़्यादा कारगर होगा, ऐसा मर्टन का मानना है। एक और समाजशास्त्री थे होमन्स। होमन्स ने सिद्धांतों की दो श्रेणियाँ बताई हैं। एक नॉर्मेटिव, जिसे हम कहते हैं आदर्शात्मक सिद्धांत, और दूसरा होता है नॉन नॉर्मेटिव, गैर आदर्शात्मक सिद्धांत। आदर्श, आदर्शात्मक सिद्धांत इस बात की व्याख्या करते हैं कि व्यक्तियों को लक्ष्य प्राप्ति हेतु किस प्रकार का व्यवहार करना चाहिए। जो हमारा लक्ष्य है, उस लक्ष्य को प्राप्ति के लिए हमें कैसे व्यवहार करना है। और गैर आदर्शात्मक सिद्धांत व्यक्तियों के वास्तविक व्यवहार की व्याख्या पर बल देता है। क्या है? कभी-कभी आप देखते हैं ना, व्यवहार के ढंग, मनुष्य के व्यवहार के ढंग कितना प्रभावित होते हैं, उसकी गतिशीलता को कितना प्रभावित कर सकते हैं, ये आपने अपने जीवन में महसूस किया होगा कि हमारा व्यवहार, हमारे बात करने का ढंग, हमारे काम करने की शैली दूसरे को कितना प्रभावित करती है। तो गैर आदर्शात्मक सिद्धांत व्यक्तियों के वास्तविक व्यवहार की व्याख्या पर बल देता है, जो उसके अंदर जो एक्चुअल, उसका जो एक्चुअल बिहेवियर है। जैसे होता है बहुत सारे लोग होते हैं जो बहुत ही निगेटिव होते हैं। आप कुछ भी बात करिए, अरे आज तो बादल छा गए हैं, तो इससे क्या होगा, बादल छा गए हैं तो पानी गिरेगा, फसल नष्ट हो जाएगी, ऐसी बात करने लगेंगे। अगर आपने कहा कि आज धूप हो गया है, मौसम अच्छा है, खाक अच्छा है, मौसम तो बदलता रहता है, माने उन, उनसे सकारात्मकता की उम्मीद आप नहीं कर सकते। कभी-कभी आपको ऐसे लोग मिल जाएँगे आपके जीवन में जो आपके अंदर हमेशा निगेटिव भरेंगे, क्या होगा इससे, क्या कैसे कर लेंगे, क्यों करेंगे, नहीं कर सकते हो तुम। और ऐसे बहुत कम लोग मिलेंगे जो कहेंगे नहीं, ये, ये काम हो सकता है, इसको तुम कर सकते हो, तुम्हारे अंदर एक संभावना के बीज बोएँगे और यही संभावनाएँ तुम्हें ऊर्जावान करेंगी। एक और समाजशास्त्री है Wagner, W A G N E R, Wagner. Wagner ने समाजशास्त्री सिद्धांतों के तीन श्रेणियों में विभाजित किया है।
एक प्रत्यक्षवादी समाजशास्त्री सिद्धांत, पॉजिटिव सोशियोलॉजिकल थ्योरीज, दूसरा व्याख्यात्मक समाजशास्त्र, इंटरप्रिटेटिव Sociology, और तीसरा अवैज्ञानिक या मूल्यांकन सामाजिक सिद्धांत, नॉन साइंटिफिक और इवेल्युएटिव थ्योरीज। प्रत्यक्षवादी सिद्धांत आप पढ़ेंगे, अगस्त कॉम्ट को जब आप पढ़ेंगे फ़र्स्ट ईयर में, एमए प्रीवियस में, आप बीए फाइनल में भी पढ़े होंगे, हो सकता है। प्रत्यक्षवादी सिद्धांत के वो जनक माने जाते हैं अगस्त कॉम्टे। और क्यों <coughs> प्रत्यक्षवादी सिद्धांत है क्या? प्रत्यक्षवादी सिद्धांतों के समर्थक <coughs> समाजशास्त्र को प्राकृतिक विज्ञान के समान मानते हैं। इनका मानना है कि जैसे नेचुरल साइंस होता है, प्राकृतिक विज्ञान होता है, उसके फैक्ट्स होते हैं, उसकी विशेषताएँ होती हैं, ठीक इसी तरह से सामाजिक घटनाएँ भी होती हैं, उनके भी तथ्य होते हैं और उनका भी प्रभाव पड़ता है। इसमें एक न्यू नव प्रत्यक्षवादी नव प्रत्यक्षवादी संरचनात्मक, प्रकार्यात्मक और सामाजिक व्यवहारवाद जैसे सिद्धांत इस श्रेणी के उदाहरण हैं। प्रत्यक्षवाद में एक नव प्रत्यक्षवाद भी आया और व्याख्यात्मक सिद्धांत जो दूसरा है, व्याख्यात्मक सिद्धांतों के समर्थक समाजशास्त्र को प्राकृतिक विज्ञान के विपरीत एक सामाजिक विज्ञान मानते हैं। लोग कहते नहीं सामाजिक समाजशास्त्र का अपना अलग अस्तित्व है, ये नेचुरल साइंस से अलग है। नेचुरल साइंस की अपनी क्रियाशीलता है और सोशल साइंस की अपनी, और Sociology जो है सोशल साइंस की एक ब्रांच है। तो ये एक सामाजिक विज्ञान है। हम कोई भी घटना का समाज में अध्ययन करते हैं सांस्कृतिक व्याख्या, क्रिया, अंतःक्रिया का व्याख्यात्मक समाजशास्त्र, सामाजिक प्रघटना शास्त्र, सोशल फेनोमिनोलॉजी, हुसर्ल को अगर आप पढ़ें, बहुत सारी चीजें, थ्योरी, समाजशास्त्र में जो थ्योरी अगर आपने अच्छे से पढ़ लिया तो समाजशास्त्र आप सब समझ गए। एक एक बिंदुओं पर, एक एक घटनाओं से संबंधित समाजशास्त्रियों ने अपने सिद्धांतों को जोड़ा है। और अवैज्ञानिक, वागनर कहते हैं कि जो अवैज्ञानिक या मूल्यांकनात्मक सामाजिक सिद्धांत है वो क्या है? अवैज्ञानिक या मूल्यांकन सामाजिक सिद्धांतों के समर्थक समाजशास्त्र को न तो प्रत्यक्ष विज्ञान मानते हैं और न ही व्याख्यात्मक। वे सामाजिक दार्शनिक सिद्धांत, वैचारिक सामाजिक सिद्धांत तथा मानवीय सुधार सिद्धांत इस श्रेणी के उदाहरण है। वो न तो प्रत्यक्ष विज्ञान मान रहे हैं और न ही व्याख्यात्मक विज्ञान मान रहे हैं। तो इस तरह से विभिन्न समाजशास्त्रियों ने समाजशास्त्री सिद्धांतों की प्रकार बताए। अब आखिर इन समाजशास्त्री सिद्धांतों का महत्व क्या है सोशल साइंस में? What's importance of social theory in sociology या सोशल रिसर्च और सोशल रिसर्च, सामाजिक अनुसंधान में क्या महत्व है? वास्तव में समाज शास्त्र में समाजशास्त्री सिद्धांतों का स्थान बहुत महत्वपूर्ण है। जैसे भी हम कह रहे थे कि अगर आपने समाजशास्त्री सिद्धांतों को समझा नहीं है, पढ़ा नहीं है, तो फिर Sociology अधूरी है, समाजशास्त्र अधूरा है। यह एक ऐसा विज्ञान है जो जीवन के हर पक्षों से जुड़ा हुआ है। सारी व्याख्याएँ जो है इसके अंदर समाहित है, चाहे मनुष्य का व्यवहार हो, चाहे मनुष्य की कार्यप्रणालियाँ हो, चाहे मनुष्य के सीखे के अनुभव हो, चाहे मनुष्य की प्रतिक्रियाएँ हो, चाहे मनुष्य की भावनाएँ हो, सब कुछ इससे जुड़े हुए हैं। अब्राहम समाजशास्त्री सिद्धांतों के आठ महत्व को बताते हैं।
वो कहते हैं, पहला महत्व क्या बताते हैं वो? कि समाजशास्त्री सिद्धांत संभावित समस्याओं एवं अर्थपूर्ण उपकल्पनाओं की ओर संकेत करते हैं। और ये जो अर्थपूर्ण उपकल्पनाएँ हैं, ये नवीन अन्वेषणों अथवा अध्ययनों का आधार बनती। हमें कैसी हाइपोथेसिस बनानी है, किस तरह से उपकल्पनाएँ बनानी है, अपने सामाजिक अनुसंधान से संबंधित उपकल्पनाएँ कैसी बनानी है, इन सारी चीजों पे वो बात करते हैं।
यह दिखा।
दूसरा दूसरा जो है, एक कौन हल्ला कर रहा है? मैंने पहले कहा था कि म्यूट कर लिया करो, बीच में मत हल्ला किया करो। दूसरा महत्व है समाजशास्त्री सिद्धांत तथ्यों के बारे में पूर्वानुमान लगाने में सहायता करते हैं। कोई भी घटना घट जाती है और उस घटना का क्या प्रभाव पड़ता है, वो घटना कैसी हो सकती है, एक हमको प्रिडिक्ट करना है, भविष्यवाणी भी कर सकते हैं और पूर्वानुमान भी लगाते हैं। एक अर्थपूर्ण सिद्धांत अनुसंधानकर्ता के अंतर्दृष्टि, ज्ञान, ऐतिहासिक, ऐतिहासिकता का बोध कराने में बहुत समर्थ होते हैं। और इस विशेषताओं के कारण हम ठोस तथ्यों तक पहुँच जाते हैं। जो हमारे अनुसंधान, जो हमारा अध्ययन होगा, उस अध्ययन के ठोस तत्वों तक हम पहुँचने का पूरा प्रयास करते हैं। वास्तव में समाजशास्त्री सिद्धांत तथ्यों के बारे में या और वस्तु, विषय वस्तु एवं तथ्यों के संबंधों को में एक तरह से क्रमबद्धता बनाते हैं, एक सीक्वेंस देते हैं। हम जो भी घटनाओं का अध्ययन करते हैं, एकाएक लक्ष्य तक नहीं पहुँच जाते हैं, बल्कि बहुत ही बारीकी से धीरे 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 अध्ययन करते हैं, स्टेप बाय स्टेप अध्ययन करते हैं। तो इससे क्या हो जाता है, एक सरलता आ जाती है। और इसके साथ ही साथ एक कॉन्सेप्चुअल फ्रेमवर्क हमारा तैयार हो जाता है, अवधारणात्मक एक योजना तैयार हो जाती है। और क्या महत्व हो सकता है कि समाजशास्त्री सिद्धांत विशिष्ट आनुभविक निष्कर्षों तथा समाजशास्त्री उन्मुखीकरणों के बीच कड़ी प्रदान करते हैं। समाजशास्त्री उन्मुखीकरण क्या? एक सोशियोलॉजिकल ओरिएंटेशन।
और इससे शोध की सार्थकता बढ़ जाती है। ओरिएंटेशन कैसे? जैसे ओरिएंटेशन होता है, जैसे आप कोई नई चीज़ सीख रहे हैं तो उस नई चीज़ को कैसे हमें करना है, किस तरह से संपादित करना है। आप पीएचडी कर रहे हैं, पीएचडी करने वाले हैं या पीएचडी करेंगे तो कैसे करेंगे, किस तरह से आगे बढ़ेंगे, आपका और एक ओरिएंटेशन किया, किया जाएगा। कैसे तथ्यों का संकलन करेंगे, कैसे सिनॉप्सिस बनाएँगे, कैसे फ़ील्ड में विज़िट करेंगे, उत्तरदाताओं से किस तरह से चर्चा करेंगे। अगर ये सारी चीज़ें आपको मालूम नहीं होंगी तो आप एक सीक्वेंस के साथ स्टेप बाय स्टेप आप अध्ययन नहीं कर सकते। और, और क्या महत्व है समाजशास्त्र सिद्धांतों का? वास्तव में अर्थ प्रदान करके समाजशास्त्री सिद्धांत सत्यता को अनुप्रमाणित करते हैं, एक अर्थ देते हैं, मीनिंग, मीनिंगफुल बनाते हैं, मीनिंगलेस नहीं बनाते हैं, मीनिंगफुल बनाते हैं, अर्थ का बोध कराते हैं। और समाजशास्त्री सिद्धांत शोध को निर्देशित करते हैं, एक डायरेक्टिव शोध को निर्देशित करने में जो है बहुत महत्वपूर्ण भूमिका होती है। हम अपने लक्ष्य से भटकने नहीं पाते। हमने जो योजना बनाई है, हमने जो प्लानिंग की है, उस प्लानिंग, उस योजना से हम अलग नहीं भटकते। हम समाजशास्त्री सिद्धांत जो है एक प्रारूप देता है हमें, एक मॉडल देता है कि हम उस पे गहराई के साथ अध्ययन करें। और इसके साथ ही साथ समाजशास्त्री सिद्धांत अन्वेषण के भी उपकरण होते हैं। खोज, आप डिस्कवरी, डिस्कवर करते हैं, जब तथ्यों की खोज करते हैं तो एक एज ए उन सिद्धांतों को एज ए टूल्स के रूप में प्रयोग करते हैं। आप देखते हैं कि इस सिद्धांत में क्या-क्या चीजें बताई गई, क्या-क्या कहा गया है, तो उसको आप एज ए टूल्स के रूप में प्रयोग करते हैं और ये आपको तथ्यों के संकलन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। और क्या महत्व हो सकता है समाजशास्त्री सिद्धांतों का? एक महत्व यह भी हो सकता है कि ये शोध प्ररचना के निर्माण में सहायता करती है। जब हम रिसर्च डिजाइन बनाएँगे कि हमारे अनुसंधान का स्वरूप कैसा है, हमारे अनुसंधान में की प्रकृति कैसी है, हमें कैसे टूल्स उपयोग करना है, मेथड्स हमारा क्या होगा, जब पूरा का पूरा एक जो हम सिनॉप्सिस बनाएँगे तो ये सिद्धांत हमें सहायता प्रदान करते हैं।
और सबसे बड़ी विशेषता है कि समाजशास्त्री सबसे ज़्यादा महत्व इस बात का है कि समाजशास्त्री सिद्धांत हमारे ज्ञान में त्रुटियों को बताते हैं और इन्हें पूरा करने में सहायता प्रदान करते हैं, इसे सुधारने में सहायता। जो हम त्रुटियाँ होती है हमसे, वो गलतियाँ होती हैं,
रहा दे ना ढेर नहीं जीवना का जरा थोड़।
वो जो है, वो त्रुटियाँ और वो त्रुटियाँ जो है, हम उनको सुधार करने का फिर से प्रयास करते हैं। तो ये जो सारी चीज़ें हैं, ये एक तरह से हमारे समाजशास्त्री सिद्धांत के महत्व को बताते हैं। तो हमने जो अभी दो दिन, तीन दिन, तीन पार्ट में जो है समाजशास्त्री सिद्धांत को, अगर इसको और बताएँ तो बहुत ही बृहद होगा। हम संक्षिप्त में कह सकते हैं कि समाजशास्त्री सिद्धांत क्या है। प्रामाणिक तथ्यों को क्रमबद्ध ढांचे को सिद्धांत कहा जाता है। और यह एक ऐसा सामान्यीकरण है जो तथ्यों एवं चरों में पाए जाने वाले संबंधों को दर्शाता है। ये तो सिद्धांत हो गया। लेकिन समाजशास्त्री सिद्धांत समाजशास्त्री सिद्धांत सामाजिक तथ्यों पर आधारित सामान्यीकरण ही है। यह समाज, सामाजिक जीवन व व्यवहार और सामाजिक घटनाओं से संबंधित तथ्यों की वह बौद्धिक व्यवस्था है जिनसे इनकी यथार्थता का ज्ञान होता है। तो ये क्या है? समाजशास्त्री सिद्धांत क्या है? ये एक इंटेलेक्चुअल प्लानिंग है, एक बौद्धिक योजना है। जब आप किसी चीज़ का अध्ययन करेंगे, किसी समस्या का अध्ययन करेंगे, तो वो पूरी की पूरी प्लानिंग करेंगे। और निष्कर्ष रूप में हमने आपको तीन चीज़ें बताई कि समाजशास्त्री सिद्धांत क्या होते हैं। तीन तरह के इन सारे सिद्धांतों को अगर मिला दिया जाए तो ये तीन स्वरूपों में आता है, एक बृहद सिद्धांत, एक सूक्ष्म सिद्धांत और एक मध्य सीमा सिद्धांत। बृहद सिद्धांत बड़े पैमाने पर किए गए आनुभविक अध्ययन के आधार पर निर्मित सिद्धांत बृहद सिद्धांत कहे जाते हैं और ऐसे सिद्धांत सामान्यीकरण में अधिक सहायता करते हैं। और सूक्ष्म सिद्धांत, सूक्ष्म अध्ययन पर आधारित सिद्धांत सूक्ष्म सिद्धांत कहे जाते हैं। इन सिद्धांतों की सामान्यीकरण की क्षमता सीमित होती है, बहुत ज़्यादा विशाल नहीं होती है, विस्तृत नहीं होती है। और मध्य सीमा सिद्धांत बृहद एवं सूक्ष्म सिद्धांतों के समन्वित दृष्टिकोण को मध्य सीमा का सिद्धांत कहा जाता है।
तो इस तरह से जो है हमने समाजशास्त्री सिद्धांत में समाजशास्त्री सिद्धांत के क्या है, समाजशास्त्री सिद्धांत की विशेषता, समाजशास्त्री सिद्धांत के प्रकार, समाजशास्त्री सिद्धांत की प्रकृति और समाजशास्त्री सिद्धांत का महत्व क्या है, इनके, इनको आपको बताया। और ये जो है, जो दूसरा, तीसरी यूनिट थी, एक तरह से आपकी ये यहीं पे खत्म होती है।